वेल्कम फ्रेंज आजे आपड़े नुपूरक ना प्राणियों ना सामान्य लक्षणों विशे अभ्यास करवाना छे सामाने रिते नुपूरक समुदाई ना प्राणियों नी वाद करिये तो इना उदाहरणों म जोईये तो एक तो रेती कीडो अडस्यू लोई चूस्ती जडो वगेरेनो समावे स्थतो होई छे बराबर विध्यर्थी मित्रों सव प्रथम खंडन पामता खंडन इतले बार्थी अने अंदर सम खंडता धरावता होई इवा प्राणियों नो समुदाई इतले नुपूरक समुदाई सामाने रिते तिवो जलज एटले के मीठा पाणी नी अंदर पन जोवा मडे छे अने खारा पाणी नी अंदर पन जोवा मडे छे तिवो स्थडज एटले जमिन पर पन जोवा मडे छे मुक्त जीवी औने क्यारेक परोब जीवी तरीके पन जोवा मडे छे तेमना सरीर नी अंदर चोकस प्रकार न अंगो भीगा मड़ी ने चोकस प्रकार नू अंग तंत्र नी रचना करे छे के जे देधर्मिक क्रिया करवा माटे जवाबदार होई छे सम्मीती जो ये तो द्वी पास्व सम्मीती द्वी पास्व सम्मीती इतले के प्राणी सरीर ने मध्य अक्सपर कोई एकज धरी थी बैसरखा भागो मा विभाजी थाई सकतु होई तो एवा प्राणी होनी जे सम्मीती छे A, bilateral symmetry इतले के द्वी पास्व सम्मीती कहिये छे नुपुरक समुदाईना जे प्राणी हो छे ए त्री गर्भस्तरी या प्राणी हो छे त्री गर्भस्तरी या प्राणी हो एटले के मुख्यत्वे त्रोन गर्भस्तरों होई छे सवथी अंदर नुस्तर, अंतह गर्भस्तर, जिनी अंदर कोसो आवेला होई मध्य गर्बस्तर, 12-05 122 गर्बस्तर सम खंडिये खंड ता धरावता प्राणियों एकले के अंदर थी अने बार एक सरका खंडोमा विभाजित थाए येलू शरीर होई तो एने सम खंडिये धरावता प्राणियों केवाई आउप्रांध三 गर्बस्तरों छे एटले घर्बस्तरो वच्चे, पोलाण पन जो आमडे छे, एटले एमनी अच्चे, देही कोष्ट नी हाजरी पन जो आमडे छे, तेथी आपड़े एने देही कोष्टी प्राणियों कहिये छे तेमनु सरीर, सपाटी एक खंडों कि विखंडों ए नोंदनी ए रिते बीजाबधा प्राणियों थी, जुदू पड़े छे, आथी आ समुदाईनु नाम, नुपूरक समुदाई छे सामाने रिते तेमनामा सरीर नी अंदर आयाम औने वर्तुडिस नायू आवेला होई छे, जे प्रचलन मां मदद्रूप थाई छे, आउप्राण अडस यानी अंदर प्रचलन माटे वज्र केसो आवेला होई छे आजी वज्र केसो छे, बराबर वज्र केसो जे छे, ए अडस याने प्रचलन नी क्रिया माटे मदद्रूप थाई छे, आउप्राण जे रेती किडो जिवा जलियनू पूरक मा अभी चरण पाध होई छे, एटले के एक प्रकारनों पास्विय उपांग छे, जे एने तरवा बराबर आउप्राण उट्सर्गी काओ आवेली होई छे, मुख्येत्वे टौन प्रकारनी उट्सर्गी काओ छे, विटपीय उट्सर्गी काओ, कंठनाली उट्सर्गी काओ, बराबर ओके, त्वचे उट्सर्गी काओ, जेवी जुवा मडे छे, जे पाणीन मा आसरूती नियमन औने नकामा ध्रव्योंने बाहर कडवा माटे मदद रूप थाई छे चेता तंत्र सुविक सित होई छे एले के आर इतना तेमनी अंदर सरीर आपड़ाडस यानो जोई ये तो दरेक खंड मां एक चेता कंद छे आर इतनो औने दरेक चेता कंड आर इतनी बेवडी निकडे छे पराबर एटले चेता कंद चेता रज्जुओ अने पास्विय चेता ओथी एमनु सरीर बनेलू छे रेती किडो जलत स्वरूपी ध्वी ग्रूही अने एक लिंगी छे जरे अडसिव अने जडो ए उभईलिंगी छे उभईलिंगी एटले के एमनी अंदर नर प् अंग बन्ने एकज प्राणी मा जुवा मडे छे परंतु तेओमा स्वफलन थाई सकतु नथी द्यान राग्जो विद्यार्थी मित्रो के एमनी अंदर सुक्रपींड औने अंडपींड एकज प्राणी मा आवेला होई एटले के नर प्रजन अंत्र अने माध्या प्रजन अ अंत्र बन्ने एकज प्राणी मा आवेला होई छे ता अडशियू स्वफलन करी सकतु नथी आउप्राण जोईये तो एमना पाचन तंत्र सम्पून छे एटले के अग्र छेडे मूख द्वार अने पस्च छेडे मर द्वार छे रुदीर परिवहन तंत्र आकड़ पन अपड़े इनी अंदर लखवानू कारण के जरूरी छे के पाचन तंत्र ए सम्पून छे एटले के अग्र छेडे मूख द्वार अने पस्च छेडे मर द्वार होई छे आउप्राण अडशियो माटीनों खोराक तरे क्यो प्योग करे छे अहीं विद्यार्थिमित्रों आप लिंगी प्रजनन करतू नथी प्रजनन ए लिंगी प्रजनन करे छे एटले के बीजा प्राणियों नी साथी प्राणियों नी प्रजननमा जरूर पड़े छे रेती किडो अडस्यो लोई च्यूस्ती जडो वगेरे एना उदाहरन छे जड़ा वीसे एमपण केवाई छे के पाचंतत्र खुबज मोटू होई छे सामाने रिते गंदा पाणीमा जोवा मड़े छे गाई, भेंस, जिवी आ जिवा प्राणियोंना सरीर पच्चोटी ने ए रुधीर नुग्रहन करे छे एक वखत रुधीर ग्रहन करिया पच्छी गणों समय सुधी एक होराक नो ले तो पन एने चाली सके छे तो आ विद्यार्थी मित्रो नुपूरक समुधायना प्राणियोंना केटलाक लक्सणों छे लक्सणों याद रखवान अने जे बीजा समुधायना प्राणिय करता एने अलक पड़ता जे लक्सणों छे येने वाद करिये तो सरीर समखंडिय छे आउँ प्रान देहे कोष्ट धारी प्राणियों छे त्री गर्भ स्तरिय प्राणियों छे द्वी पास्व सम्मीती धरावे छे प्राबर अने अंग तंत्र स्तरिय आयोजन धरावता प्राणियों छे रूधिरा विष्चन तंत्र बंद प्रकानू छे संपूण पाचन तंत्र छे चेता तंत्रमा एक जोड़ चेता कंद, चेता रज्जु पास वेचीता वावेलु होई छे उबँः लिंगी प्राणियो छे सिवाई के रेतीकडो ए सिवाई ना प्राणियो उभई लिंगी छे परंतु प्रजनन तेवो लिंगी करे छे